नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। और दोस्तों, आप सभी को जो है ऊपर जो क्वेश्चन दिख रहा है, इस क्वेश्चन को पूरा का पूरा सॉल्व करवा के इस वीडियो के अंदर दिखाने वाले हैं, जिसके अंदर आपसे पूछा गया है draw the free hand sketching of circuit diagram of bridge rectifier. यानी कि ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर पूछा गया है कि Bridge rectifier का जो सर्किट डायग्राम है वो बनाइए। और ये क्वेश्चन अब तक जो है लगभग मान के चलिए पाँच से सात बार आपके जो पेपर है उसके अंदर पूछा जा चुका है। तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। ये क्वेश्चन जो है अगर आपके पेपर में अगर आता है तो आप आराम से इस वीडियो को अगर देखेंगे तो कर पाएंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और दूसरा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी तरह के बहुत ही जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है उनकी वीडियो हमने पहले से प्रोवाइड करवा रखी है इसी चैनल के ऊपर। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो चैनल के ऊपर आप प्लेलिस्ट में जाइए, जहां पर आपको एडी यानी कि इंजीनियरिंग ड्राइंग सेकंड ईयर के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अंदर आपको सारी की सारी जो आपको सेकंड ईयर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो मिल जाएगी। और इसी तरह से फर्स्ट ईयर का कोई बच्चा है तो फर्स्ट ईयर से रिलेटेड भी वीडियोज़ मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और क्वेश्चन के अंदर आपको देखते हैं कि डायग्राम कैसे आपका बनेगा। तो आपको सबसे पहले बनाना क्या है, Bridge rectifier. Bridge rectifier के लिए आपको पता है कि जो आपके डायोड यूज़ होते हैं वो डायोड कितने यूज़ होते हैं, चार डायोड यूज़ होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो चार डायोड को आपको कनेक्ट करना है वही चार डायोड बना लेते हैं। यहाँ पर किस तरीके से आपको कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर आपको इस तरीके से पहले दो वायर कनेक्ट कर लेनी है जिनके बीच में आपको डायोड के सिंबल बनाने हैं। और सिंबल की वीडियो अगर आपने पीछे नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट के अंदर आपको सिंबल की वीडियो मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको बताया हुआ है कि कौन सा डायोड जो है किस तरीके से बनाते हैं। तो आपके पेपर में जो सिंबल है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके पेपर में सिंबल से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पर अपने क्या करते हैं, चार डायोड बनाते हैं। तो चार डायोड बनाने के लिए आपको इस तरीके से बीच में सिंबल बना देने हैं चार। ये लीजिए, मैंने यहाँ पर चार जो सिंबल है वो बना दिए हैं। अब ये जो चार सिंबल आप बना रहे हो ये जो डायोड है, इन डायोड का जो एरो है कौन सी साइड में लगेगा, एनोड कौन सी साइड में कैथोड लगेगा, वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए। और आपको हमेशा उसी के अंदर, उसी जो डायरेक्शन है उसी के अंदर आपको सारे के सारे एरो जो है वो हमेशा बनाने हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये मेरे दो डायोड यहाँ पर हो गए। सिंपल डायोड का सिंबल बना रहे हैं, तो डायोड का सिंबल आपको कैसे बनाना है वो पहले से बताया हुआ है मेरा। बार बार से आपको सिंबल का डायोड, डायोड का सिंबल या फिर जो आपको जितने भी प्रकार के सिंबल है वो मैं नहीं बताऊंगा, केवल और केवल एक आपको पर्टिकुलरली वीडियोज़ के माध्यम से आपको सिंबल बता देंगे और बाद में इनका यूज जैसे जैसे करेंगे अपने वैसे वैसे आप इनको सीखते रहेंगे। ये लीजिए, ये मेरा चौथा डायोड हो गया। तो ये मेरे चारों के चारों डायोड आपने कनेक्ट कर दिए। इस तरीके से आपको चार डायोड कनेक्ट करने हैं। अब आपको जो वायर है जिसके ऊपर आपको सप्लाई देनी है वो कौन से है, तो ये जो दोनों के दोनों टर्मिनल होंगे, एक ये और एक मेरा ये दोनों टर्मिनल जो आपको दिख रहे हैं, इन दोनों टर्मिनल के ऊपर आपको क्या करना है, सप्लाई देनी है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, पहले टर्मिनल को यहाँ पर देखिए इस साइड में, ये लीजिए यहाँ पर दूसरे टर्मिनल को मैंने इस साइड में। अब क्या किया, इस वाली साइड के अंदर आपने जो वायर निकाली है इसको आपको सप्लाई देने के लिए जो है सीधी सप्लाई नहीं देनी है, क्योंकि आप देखो आपने नोटिस किया होगा कि अपने जब भी बात करते हैं कहीं पर भी सप्लाई देने की, तो उसके अंदर जो ट्रांसफार्मर है उस ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि आपको जो डीसी के अंदर वोल्टेज चाहिए वो 230 वोल्ट ही चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है, कोई फिक्स नहीं है। अगर 230 वोल्ट चाहिए होती है तो उस कंडीशन में आप सीधी सप्लाई दे सकते हो, लेकिन अगर अपने को 230 वोल्ट नहीं चाहिए, आपको 24 वोल्ट की सप्लाई चाहिए डीसी में, 12 वोल्ट की सप्लाई चाहिए डीसी में, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, इस तरीके से जो है बीच में ट्रांसफार्मर का सिंबल भी बनाना पड़ेगा। रीज़न क्या है, तो रीज़न ये है कि ट्रांसफार्मर का सिंबल बनाने से आप जो वोल्टेज के अंदर ना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसका मतलब अगर आपकी सप्लाई वोल्टेज 230 वोल्ट है और उस 230 वोल्ट से आपको जो कन्वर्ट करनी है 24 वोल्ट में कन्वर्ट करनी है या फिर 12 वोल्ट में कन्वर्ट करनी है, तो आप इस ट्रांसफार्मर की मदद से कर सकते हैं। तो ये मेरा ट्रांसफार्मर का सिंबल हो गया। अब यहाँ से मैं जो है दो वायर इनपुट के लिए निकाल देता हूँ, जो इसको एसी की जो सप्लाई अपने को देनी है, क्योंकि डायोड काम क्या करता है आपका, डायोड आपका काम करता है एसी को डीसी में बदलने का। तो यहाँ पर ये देखिए, ये मेरी दो वायर निकल गई इस वाली साइड में, और यहाँ पर मैं इस ट्रांसफार्मर को सप्लाई देता हूँ। कौन सी, तो ट्रांसफार्मर को आप सिंगल फेज़ की जो आपकी 230 वोल्ट की सप्लाई है, यानी कि सिंगल फेज़ की एसी सप्लाई देनी है, 230 वोल्ट सप्लाई देनी है। ये लीजिए, मेरी सिंगल फेज़ की 230 वोल्ट एसी सप्लाई वो मैंने इसको दे दी है। अब ट्रांसफार्मर से इसको जो है आपने जैसे ही सप्लाई दी, सप्लाई देने के बाद में डायोड जो है, ये मेरा डायोड वन है, और ये मेरा डायोड टू है, ये डायोड थ्री है और ये मेरा डायोड फोर है। इनको आप पर्टिकुलरली नाम दे दीजिए। और अब अपने बात करते हैं यहाँ से आउटपुट बाहर कैसे निकलेगी। तो आउटपुट बाहर निकालने के लिए आपको ये दो टर्मिनल दिख रहे हैं, आपको ये जो दो टर्मिनल दिख रहे हैं इनसे आपको आउटपुट के लिए जो बाहर निकालनी है सप्लाई, जो एसी को डीसी में चेंज करने के बाद में जो सप्लाई बाहर निकलेगी वो सप्लाई आपको कहाँ से निकालनी है, तो वो आपको यहाँ से सप्लाई बाहर निकालनी है। ये लीजिए, आपने यहाँ से एक टर्मिनल यहाँ से बाहर निकाल दिया और दूसरा जो टर्मिनल है वो अपने यहाँ से इस तरीके से बाहर निकाल देते हैं। ये लीजिए, मेरा दूसरा जो टर्मिनल है वो दूसरा टर्मिनल भी यहाँ से बाहर आ गया। और अब देखिए ये जो आपका है इस जगह के ऊपर आप या तो आउटपुट लिख सकते हैं या फिर मैं बोल देता हूँ कि आपको कौन सी चीज़ कनेक्ट करनी है। तो आपको लोड कनेक्ट करना है तो यहाँ पर अपने लोड जो है वो कनेक्ट कर देते हैं। तो ये लीजिए, आप यहाँ पर रेजिस्टेंस लिख सकते हैं, प्रतिरोध लिख सकते हैं या फिर लोड लिख सकते हैं, जो आपको बेहतर लगे वो जो चीज़ है वो आप यहाँ पर इस जगह के ऊपर लिख सकेंगे, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा। अब इसके अंदर ये जो टर्मिनल आपको पॉइंट मिले हैं इनको ए, बी, सी और डी, आप इनको नाम दे दीजिए क्योंकि इनसे थोड़ा सा डायग्राम जो है खूबसूरत लगता है और एग्ज़ाम में आपको नंबर बेहतर मिल जाते हैं। तो ये मेरा क्या हो गया, आर एल, यानी कि एक रोड लोड रेजिस्टेंस जो है वो आपने यहाँ पर जोड़ दिया। अब इसके बाद में डायोड के अंदर देखो, सिंपल सी बात, इस आपके Bridge rectifier ने काम क्या किया, तो Bridge rectifier ने काम क्या किया, तो उसके लिए आप जो इसकी आउटपुट है वो आउटपुट का सिंबल यहाँ पर बना सकते हैं। जो आपका Bridge rectifier है उसने आपको आउटपुट कैसे दी है, तो Bridge rectifier की आउटपुट का सिंबल इस तरीके से आप बना सकते हैं। इस प्रकार से सिंबल बनाने से क्या है कि डायग्राम थोड़ा सा देखने में सुंदर लगता है और एग्जामिनर को पता लगता है कि आपको इन चीज़ों के बारे में नॉलेज है। तो ये देखिए, ये आपका क्या हो गया, डीसी आउटपुट हो गया। ये आउटपुट की आपकी वेव फॉर्म है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो इसकी इनपुट की वेव फॉर्म कैसी थी, तो यहाँ पर आपकी जो इनपुट थी, इनपुट सप्लाई की वेव फॉर्म बना के दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर इस जगह के ऊपर आप लिख सकते हैं इनपुट वेव फॉर्म। तो इनपुट की जो वेव फॉर्म थी आपकी एसी की जो वेव फॉर्म होती है, साइन वेव जिसको बोलते हैं अपने, तो साइन वेव का यहाँ पर आपको क्या कर देना है, सिंबल बना देना है। और अगर आपने वो वीडियो देखी है जिसके अंदर आपको सिंबल करवाया है, तो उसके अंदर जो आपको बताया था कि ये जो सिंबल है साइन वेव का सिंबल, ये भी आपके पेपर में पूछा गया था, जो मैंने आपको पीछे पेपर सॉल्व करवाया था उसके अंदर। तो ये आपका डायग्राम बन गया Bridge rectifier का। और Bridge rectifier से रिलेटेड अगर आपके पेपर में भी क्वेश्चन आता है कि Bridge rectifier का डायग्राम बनाइए, तो उस कंडीशन में ये डायग्राम बना दीजिएगा, आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। तो ये हो गया आपका Bridge rectifier सर्किट। तो ये Bridge rectifier का सर्किट हो गया आपका। और आपके पेपर में Bridge rectifier का सर्किट आपके पूछा जा सकता है। अब तक जो है कम से कम चार से पाँच बार ये पेपर में पूछा जा चुका है। तो अगर आपके भी पेपर में क्वेश्चन आता है तो इसको जो है बनाना सीख लीजिए। इस तरीके से आपको कनेक्शन करना है, आपको पता लग गया होगा। तो वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। उम्मीद करता हूँ कि ये जो टॉपिक है ये आपके पेपर में अगर आता है तो आप आराम से इस क्वेश्चन को बना पाएंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कीजिए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि आगे आने वाली जो वीडियोज़ है उनके नोटिफिकेशन आपको उसी से मिलने वाले हैं दोस्तों। और आप सभी से मिलेंगे एक और इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।